हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल अब पढ़ेगा इंडिया में। आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे जो हम लोगों ने Bihar daroga mains के लिए जो से टेस्ट सीरीज जो चला रखा है उसमें हम लोग दो बुक से देख रहे हैं। एक Kiran Publication का जो रहमान सर के द्वारा पब्लिश बुक है और एक प्लेटफॉर्म का जो रुक्मणी पब्लिकेशन का बुक है। इन दोनों बुक से हम लोग टेस्ट सीरीज देख रहे हैं। अब क्या है कि आप लोगों का जो प्लेटफॉर्म वाला बुक का जो वीडियो है, टेस्ट सीरीज है, वो विथ एक्सप्लेनेशन के साथ आएगा और ये वाला जो सेट है वो एक Revision Video के तौर पे आएगा। मतलब आप लोगों को क्वेश्चंस बताया जाएगा, उसके बाद थोड़ा सा टाइम दिया जाएगा ताकि आप लोग आंसर बता सके, ताकि आप लोगों का रिवीजन हो सके। एक सेट पूरे एक्सप्लेनेशन के साथ आएगा और एक सेट रिवीजन के साथ आएगा। आगे आने वाले दिनों में मैं कोशिश करूँगा दो से ज़्यादा सेट्स भी आप लोगों को प्रोवाइड करवा पाऊँ। चलिए तो अब बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ। आगे बढ़ने से पहले अगर इसका आपको लोगों को pdf चाहिए तो pdf के लिए वीडियो के दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक से जाकर टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं या फिर टेलीग्राम में जाकर सर्च कर सकते हैं या पढ़ेगा इंडिया, वहाँ जो ग्रुप आएगा उसको ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ इसका pdf जो है वो प्रोवाइड करवा दिया गया है। तो चलिए अब बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो यह कह रहा है कि NaOH का कितना ग्राम जो है एक लीटर विलयन में घोला जाए ताकि परिमाणी विलयन का जो पीएच है वो तेरह हो। देखिए इसको अगर आप सॉल्व कीजिएगा उसके बाद जो आपका आंसर आएगा वो आएगा चार ग्राम पर लीटर। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number two. Next question कह रहा है कि जब एक आवेशित कण चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत घूमता है तो ऑप्शन दिया है कण की गति परिवर्तित होती है, कण की गति अपरिवर्तित रहती है, कण की दिशा अपरिवर्तित रहती है और कण का त्वरण जो है वो अपरिवर्तित रहता है। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू, कण की गति जो है वो अपरिवर्तित रहती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, कह रहा सूर्य से पृथ्वी को प्राप्त उष्मा को क्या कहते हैं? पहला आतपन, दूसरा अवरक्त उष्मा, तीसरा सौर विकिरण और चौथा ताप विकिरण। सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए आतपन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यदि पूर्ण तरंग दृष्टकारी फुल वेव रेक्टिफायर की निवेश आवृत्ति यानी इनपुट फ्रीक्वेंसी जो है वो एन है तो निर्गत आवृत्ति यानी कि आउटपुट फ्रीक्वेंसी क्या होगी? N by two, N, three N by two और टू एन क्या होगी? तो निर्गत आवृत्ति आउटपुट फ्रीक्वेंसी भी क्या होगी? एन ही होगी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू। आगे है कि वातावरण के अंदर क्षैतिज ऊष्मा अंतरण को क्या कहा जाता है? चालन, संवहन, अवशोषण और अभिवहन। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू संवहन यानी कि कन्वेक्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six. Question number six कह रहा है कि चमगादड़ निम्नलिखित में से किस कारण से अंधेरे में उड़ सकते हैं? सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर फोर, वो पराश्रव्य ध्वनि तरंगे जो हैं वो उत्पन्न करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन।
क्वेश्चन नंबर सेवन कह रहा है कि भौतिक अवस्था में कोई परिवर्तन लाया जा सकता है केवल तभी जब निकाय को ऊर्जा दी जाती है, नहीं। केवल तभी जब निकाय से ऊर्जा ली जाती है, नहीं। जब निकाय को या निकाय से ऊर्जा दी जाती है या ली जाती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number three. Next question कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी धातु जो है वो इटाई इटाई रोग जो है वो पैदा करती है? कैंडियम, क्रोमियम, कोबाल्ट और कॉपर। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए कैंडियम। आगे है कि एक चुंबकीय क्षेत्र में एक प्रोटॉन जो है स्वतंत्र रूप से चलता है तो उसके किस गुण में परिवर्तन होगा? मात्रा, वेग, चाल और संवेग। परिवर्तन यहाँ क्या क्या होगा? परिवर्तन यहाँ होगा वेग और संवेग। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री, थ्री और फोर। आगे है कि दो किलोग्राम मात्रा का एक पत्थर विराम अवस्था से एक पहाड़ी के शीर्ष से नीचे गिरता है तो पाँच सेकंड बाद इसकी गतिज ऊर्जा क्या होगी? गतिज ऊर्जा बराबर आप लोग पढ़े होंगे हाफ एम वी स्क्वायर। इससे अगर आप निकालते हैं तो इसका आंसर जो आएगा वो आएगा चौबीस सौ एक जूल, यानी ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। आगे है कि जब भारत के राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के पद रिक्त हों तो उनका कार्य कौन निभाएगा? प्रधानमंत्री, गृहमंत्री, लोकसभा के अध्यक्ष और भारत के मुख्य न्यायाधीश। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर, भारत का मुख्य न्यायाधीश। आगे है कि जहां कानून नहीं वहां स्वतंत्रता नहीं, यह किसने कहा था? कार्ल मार्क्स, प्लेटो, मैकियावेली और जॉन लॉक। ये कहा था जॉन लॉक ने। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर। आगे कह रहा है कि राष्ट्रपति लोकसभा के दो सदस्यों में निम्न को प्रतिनिधित्व देने के लिए नामित कर सकता है: एंग्लो इंडियन, ईसाई, बौद्ध धर्मावलंबी और पारसी। तो किसको नामित कर सकता है? एंग्लो इंडियन को नामित कर सकता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number two, Anglo Indian, लेकिन अब ये हटा दिया गया है। आगे कह रहा है कि मंत्रिपरिषद का गठन किसकी नियुक्ति के साथ आरंभ हो जाता है? राष्ट्रपति, अध्यक्ष, प्रधानमंत्री और इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री, प्रधानमंत्री। आगे है कि निम्न में से कौन सा मौलिक अधिकार जो है वो विदेशियों को भी प्राप्त है? देश में कहीं भी स्वतंत्रतापूर्वक यात्रा करने और निवास करने का अधिकार नहीं प्राप्त है। ये धर्म, वर्ण, वर्ण, जाति, लिंग आदि के आधार पर भेदभाव से सुरक्षा का अधिकार नहीं, जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता की सुरक्षा का अधिकार ये दोनों को प्राप्त है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री। आगे है कि किस संवैधानिक संशोधन ने मूलभूत अधिकारियों के ऊपर निदेशक सिद्धांत को आधिपत्य दिया है? बयालीसवां संशोधन, सोलहवां संशोधन, चौवालीसवां संशोधन और पच्चीसवां संशोधन। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, बयालीसवां संशोधन।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि संविधान सभा के उद्घाटन अधिवेशन की किसने अध्यक्षता की थी? राजेंद्र प्रसाद, सच्चिदानंद सिन्हा, बी आर अंबेडकर और सी राजगोपालाचारी। सही आंसर होगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, यानी ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 18 जो है वो मैथ्स का क्वेश्चन है, इसका सही आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर 2। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि लोकसभा व राज्यसभा की संयुक्त बैठक कब होती है? राष्ट्रपति जब बुलाए, लोकसभा और राज्यसभा में मतभेद होने पर, संसद सत्र शुरू होने पर और इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर 2, लोकसभा और राज्यसभा में मतभेद होने पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विभिन्न राज्यों में राज्यसभा की कुल सीटें का ब्यौरा भारतीय संविधान की किस अनुसूची में उल्लेखित है? प्रथम, द्वितीय, चतुर्थ और नवम। कौन से अनुसूची में उल्लेखित है? तो यह जो है वो चतुर्थ अनुसूची में उल्लेखित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर 3, चतुर्थ अनुसूची में। आगे है कि भारतीय संविधान के विदेशी स्रोत और सूची दो देश को मिलान करना है। आपात उपबंध की अगर बात करते हैं तो यह जो है वो जर्मनी के साथ मैच करेगा। संघीय व्यवस्था की बात कीजिएगा तो कनाडा के साथ मैच करेगा। समवर्ती सूची की बात कीजिएगा तो ऑस्ट्रेलिया के साथ मैच करेगा और गणतात्मक शासन जो है वो फ्रांस के साथ मैच करेगा। इस प्रकार आपका सही आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर 1। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत सशस्त्र बलों के सदस्यों के मौलिक अधिकार को विशेष रूप से प्रतिबंधित किया जा सकता है? अनुच्छेद 33, अनुच्छेद 19, अनुच्छेद 21 और अनुच्छेद 25। सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर 1, अनुच्छेद 33। आगे है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद को नागरिकता का अधिकार विनियमित करने की शक्ति देता है? अनुच्छेद 8, अनुच्छेद 9, अनुच्छेद 10 और अनुच्छेद 11। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर 4, अनुच्छेद 11। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राचीन काल में कलिंग का महान शासक निम्नलिखित में से कौन था? अजातशत्रु, बिंदुसार, खारवेल और मयूरा सरमन। सही आंसर होगा वो होगा option number 3, Kharavela. Next question है कि कनिष्क की राजधानी थी अमरावती, कन्नौज, मथुरा और पेशावर। तो कनिष्क की राजधानी जो थी वो पेशावर थी। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर 4, कनिष्क की राजधानी जो थी वो पेशावर थी। आगे है कि चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में यूनानी ग्रीक राजदूत था। पहला है हेनस्वांग, दूसरा है मेगास्थनीज, तीसरा है फाहियान और चौथा है सेलुकस। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर 2, मेगास्थनीज। नेक्स्ट है कि शुंग वंश की स्थापना की थी अजातशत्रु ने, बिंबिसार ने, अग्निमित्र ने और पुष्यमित्र ने। तो शुंग वंश की स्थापना जो है वो पुष्यमित्र शुंग के द्वारा किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर 4।
फिर है कि मगध पर शासन करने वाले राजवंश का सही क्रम क्या है? तो सबसे पहले आता है हर्यक वंश, फिर शिशुनाग वंश, फिर नंद वंश, फिर मौर्य वंश, फिर शुंग वंश और फिर कण्व वंश। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री। आगे है कि किस सुल्तान के काल में खालसा की सीमाएं जो हैं वो अत्यधिक विकसित हुई थी? गियासुद्दीन बलबन, अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक या फिरोज शाह तुगलक। तो सबसे ज़्यादा खालसा की सीमाएं जो विकसित हुई थी वो हुई थी अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू। आगे है कि भारतीय जनसंघ की स्थापना जो है वो किसने किया था? दीनदयाल उपाध्याय, वीर सावरकर, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया और श्यामा प्रसाद मुखर्जी। तो श्यामा प्रसाद मुखर्जी जो है वो उन्नीस सौ इक्यावन में जनसंघ की स्थापना किए थे। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number four, doctor Shyama Prasad Mukherjee. आगे है कि महाराष्ट्र के निम्नलिखित समाज सुधारकों में से कौन जो है वो प्रार्थना समाज के संस्थापक के मुखिया थे? एम जी रानाडे, पंडिता गणेश रमाबाई, आत्मा पांडुरंग और ज्योतिबा फुले। तो सही आंसर होगा वो होगा option number three, doctor Atmaram Pandurang. आगे है कि प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कौन से वर्ष में हुआ था? अठारह सौ छप्पन, अठारह सौ सत्तावन, अठारह सौ अंठावन, अठारह सौ उनसठ। तो प्रथम स्वतंत्रता संग्राम जो है वो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को कहा गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू, अठारह सौ सत्तावन। आगे है कि मध्यकाल में पटना का नवनिर्माण किसने करवाया था? अजीम उस शान ने, मोहम्मद बिन तुगलक ने, शेर शाह ने और औरंगजेब ने। तो मध्यकाल में पटना का नवनिर्माण जो है वो औरंगजेब सॉरी शेर शाह ने करवाया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री, शेर शाह ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, कह रहा है अंग्रेजी शासनकाल के दौरान कौन से गवर्नर जनरल ने विलय नीति प्रस्तुत किया था? Lord Cornwallis, Lord Hastings, Lord Dalhousie या लॉर्ड विलियम बेंटिक। सही आंसर होगा वो होगा option number three, Lord Dalhousie जो है वो विलय नीति प्रस्तुत किया था और इस नीति से सबसे पहले सतारा जो है वो अंग्रेजी राज्य में मिला लिया गया था। आगे है कि किस आंदोलन के साथ महात्मा गांधी ने भारतीय राजनीति में पदार्पण किया था? सूरत रात, चंपारण, असहयोग आंदोलन और दांडी यात्रा। जो चंपारण आंदोलन के साथ गांधी जी ने पदार्पण किया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू, चंपारण। आगे है कि निम्नलिखित में से कौन जो है वो सन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेता नहीं था, यह पूछा गया है। बिरसा मुंडा, तात्या टोपे, नाना साहेब, बेगम हजरत महल। सही आंसर होगा वो होगा option number A, Birsa Munda जो थे वो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के नेता नहीं थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी, कह रहा है कि मीर कासिम ने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से हटाकर मुंगेर क्यों ले गया था? प्रशासनिक सुविधा के लिए, मुगल शासक के आक्रमणों के कारण, अंग्रेज के हस्तक्षेप से मुक्त रहने के उद्देश्य से और उपयुक्त सभी उद्देश्य से। तो मीर कासिम जो है वो अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद लेकर आया था अंग्रेज के हस्तक्षेप के मुक्त रहने के उद्देश्य से। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री।
नेक्स्ट है कि मरुद्वीप किससे संबंधित है? हिम नदी से, द्वीप से, पर्वत से और रेगिस्तान से। तो मरुद्वीप जो है वो रेगिस्तानों में अवस्थित होते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर रेगिस्तान से। आगे है कि एशिया और यूरोप में संतुलित घास स्थल जो है वो क्या कहलाती है? पंपास, सबाना, तेराई या स्टेपस। तो यह जो है वो स्टेपी कहलाती है, जिसको कि स्टेपस भी कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री स्टेपी। आगे है कि बादल जो है वो किस मंडल में अवतरित होता है? आयन मंडल, क्षोभ मंडल, समताप मंडल और ओजोन मंडल। तो बादल जो है वो क्षोभ मंडल में होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू। आगे है कि सुंडा गर्त जो है वो अवस्थित है प्रशांत महासागर में, हिंद महासागर में, अटलांटिक महासागर में या आर्कटिक महासागर में। तो यह जो है वो है हिंद महासागर में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू हिंद महासागर में। आगे है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार के सर्वाधिक बड़े जिले का समूह अवरोही क्रम या घटते क्रम में कौन सा है? गया, पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, रोहतास, यही है अवरोही क्रम में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर एक। आगे कह रहा है कि बिहार के किस जिले में ग्रेनाइट पत्थर पाया जाता है? जमुई, मुंगेर, बांका या उपयुक्त सभी। तो जमुई, मुंगेर, बांका तीनों में पाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर उपयुक्त सभी। फिर आगे है कि कौन सा देश जो है वो सर्दन रोडेशिया के नाम से जाना जाता है? केनिया, जायरे, जाम्बिया और जिम्बाब्वे। सही आंसर होगा वो होगा option number four Zimbabwe. Zimbabwe को ही सडन रोडेशिया के नाम से जाना जाता है। यह जो है वो अफ्रीकी महाद्वीप के दक्षिणी भाग में स्थित है। आगे है कि भारतीय मानक समय जो है वो आधारित है अस्सी डिग्री पूर्वी देशांतर पर, साढ़े बेरासी डिग्री पूर्वी देशांतर पर, एक सौ दस डिग्री पूर्वी देशांतर पर और पच्चीस डिग्री पूर्वी देशांतर पर। सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू साढ़े बेरासी डिग्री पूर्वी देशांतर पर। आगे है कि कौन सा राज्य जो है वो भारत के सबसे पूर्वी भाग में स्थित है? अरुणाचल प्रदेश, असम, नागालैंड और मणिपुर। तो सबसे पूर्वी का भाग जो है वो है अरुणाचल प्रदेश। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A Arunachal Pradesh. और भारत में सबसे पहले सूर्योदय भी जो है वो अरुणाचल प्रदेश में ही होता है। आगे है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश जो है वो नाथुला दर्रा के पार है? तो नाथुला दर्रा के दूसरी तरफ चीन है और नाथुला दर्रा जो है वो सिक्किम राज्य के डोकगेया श्रेणी में स्थित है। और जो दार्जिलिंग तथा चुंबी घाटी होकर तिब्बत जाने का जो मार्ग है वो नाथुला दर्रा में ही है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर चीन।
आगे है कि भारत में निम्नांकित में से किस वर्ष में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम जो है वो लागू किया गया था? उन्नीस सौ बहत्तर, बेरासी, अस्सी या तिरानवे? तो वन्य जीव संरक्षण अधिनियम जो है वो उन्नीस सौ बहत्तर में लागू किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर एक। आगे है कि चीनी प्रौद्योगिकी का भारतीय संस्थान जो है वो स्थित है पिंपरी में, कानपुर में, बम्बई में या दिल्ली में? तो यह जो है वो कानपुर में स्थित है, जिसकी स्थापना जो है वो उन्नीस सौ छत्तीस में हुई थी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू, कानपुर में। आगे है कि भारत में सबसे अधिक गेहूं उत्पादक राज्य कौन है? पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश या बिहार? तो सर्वाधिक गेहूं का उत्पादन जो है वो उत्तर प्रदेश करता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री, उत्तर प्रदेश। फिर कह रहा है भारत की सर्वोच्च पर्वत चोटी है Mount Everest, Kanchenjunga, Godwin Austen और नंगा पर्वत। तो कौन है? गॉडविन ऑस्टिन है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर तीन, गॉडविन गॉडविन ऑस्टिन। यह जो है वो काराकोरम पर्वत श्रेणी का ही अंग है। फिर कह रहा है निम्न में से गंगा की उत्तरी सहायक नदियों में से सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है? उत्तरी सहायक नदियों में से पूछ रहा है। बागमती, कोसी, गंडक या घाघरा? तो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री, कोसी, जिसे बिहार के शोक के नाम से भी जाना जाता है। फिर है कि भारतीय संविधान का ब्लूप्रिंट समझा जाता है भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम, भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस, मॉन्टेगू चैम्सफोर्ड सुधार और मार्लो मिंटो सुधार। तो भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस को भारतीय संविधान का ब्लूप्रिंट समझा जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू, भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस। आगे है कि संविधान सभा द्वारा संविधान के मसौदा निर्णय हुआ बहुमत से, सर्वसम्मति से, एकता एवं अखंडता से, सहमति और संयोजना से। सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर एक, बहुमत से। नेक्स्ट है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में सरकारी रोजगार में नागरिकों के लिए समान अवसरों का प्रावधान किया गया है? अनुच्छेद बाईस, अनुच्छेद सोलह, अनुच्छेद पच्चीस या अनुच्छेद बीस? तो यह किया गया है किसमें? अनुच्छेद सोलह में। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू, अनुच्छेद सोलह में। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि हड़प्पा सभ्यता के उपकरण व हथियार मुख्यतः किसके बने थे? केवल पत्थर के, पत्थर व तांबा के, तांबा कांस व लोहा के, तांबा कांस व टीन के। तो किसके बने हुए थे? तांबा कांस और टीन के। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number four. Next question है कि पक्षियों के द्वारा परागण की यानी पॉलिनेशन की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है और ऑर्निथोफिली। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर।
फिर है कि किस पोषक तत्व की कमी से रतौंधी का रोग होता है? Vitamin K, vitamin C, protein या विटामिन ए। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number four, vitamin A. Next है कि पृथ्वी पर एक बड़े उल्कापिंड प्रभाव के परिणामस्वरूप डायनासोर के विलुप्त होने का सिद्धांत जो है वो किसकी देन है? सही आंसर होगा option number two, Luis Alvarez. Next question है कि एस्कॉर्बिक एसिड का लोकप्रिय नाम क्या है? Vitamin A, vitamin B twelve, vitamin C और विटामिन के। तो एस्कॉर्बिक एसिड जो है वो विटामिन सी का रासायनिक नाम है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C, vitamin C. आगे है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक अल्प विकसित अंग है? हृदय, गुर्दा, फेफड़े या अपेंडिक्स। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर, अपेंडिक्स जो है वो एक अल्प विकसित अंग है। फिर कह रहा है कि शीत निद्रा शब्द की परिभाषा क्या है? पक्षियों में बसंत के समय में अति सक्रियता की स्थिति नहीं, बारिश में मौसम में खुद को बचाने के लिए पक्षियों के द्वारा निवास स्थल में निर्माण, ये नहीं। फिर है कि आ, कुछ जानवरों में सर्दियों के मौसम में कम चयापचय गतिविधियां की स्थिति। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री। आगे है कि निम्नलिखित में से कौन एक तितली के रूपांतरण यानी कायापलट में तीसरा चरण है? अंडा, प्यूपा, वयस्क या लार्वा। सही आंसर होगा वो होगा option number two, pupa. Next question कह रहा है कि क्रीमियन युद्ध की शुरुआत जो है वो किस वर्ष हुई? अठारह सौ इक्यावन, तिरपन, पचपन या संतावन। तो क्रीमियन युद्ध जो है वो अक्टूबर अठारह सौ तिरपन से फरवरी अठारह सौ छप्पन तक चला था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू, अठारह सौ तिरपन। आगे है कि क्योटो जलवायु परिवर्तन सम्मेलन का आयोजन जो है वो कब किया गया था? दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे, दिसंबर उन्नीस सौ संतानवे, दिसंबर दो हज़ार या दिसंबर दो हज़ार चार में। तो ये किया गया था दिसंबर उन्नीस सौ संतानवे में क्योटो शहर जापान में। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू। नेक्स्ट है कि हिरोशिमा पर हमला परमाणु बम जो है वो कब गिराया गया था? छः अगस्त उन्नीस सौ पैंतालीस, नौ अगस्त उन्नीस सौ पैंतालीस, नौ अगस्त उन्नीस सौ छियालीस और छः अगस्त उन्नीस सौ बयालीस। सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, छः अगस्त उन्नीस सौ पैंतालीस को जापान के हिरोशिमा शहर पे गिराया गया था लिटिल बॉय, और फिर नौ अगस्त उन्नीस सौ पैंतालीस के नागासाकी शहर पे गिराया गया था फैटमैन। आगे है कि उपजाऊ जलोढ़ मिट्टी का उत्पादन करने के लिए सबसे उपयुक्त है चावल, चाय, कपास या मक्का। तो जलोढ़ मिट्टी जो है वो सबसे उपयुक्त है किसके लिए? धान चावल की खेती के लिए। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, चावल। इसके अलावा गेहूं, गन्ना, तंबाकू, कपास ये सब का भी उत्पादन होता है।
आगे है कि ब्लड मून शब्द का उपयोग किसके लिए किया जाता है? सूर्य ग्रहण, अर्धचंद्रमा, चंद्र ग्रहण या पूर्ण चंद्रमा? तो यह किया जाता है किसके लिए? यह किया जाता है चंद्र ग्रहण के लिए। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री, चंद्र ग्रहण के लिए। आगे है कि लोसउंग उत्सव का आयोजन प्रतिवर्ष निम्नलिखित में से किस राज्य में किया जाता है? नागालैंड, उत्तर प्रदेश, सिक्किम या उत्तराखंड? एक्चुअली यह सिक्किम में फसल काटने की ऋतु के समाप्त होने का प्रतीक है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री, सिक्किम। आगे है कि ब्लैंक गैसें वायुमंडल में गर्मी फैलाती हैं जिससे पृथ्वी गर्म होती है और ग्लोबल वार्मिंग का कारण बनती है। तो ये कौन से गैसेस की बात कर रहा है? यह बात कर रहा है ग्रीन हाउस गैसेस की। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू। आगे है कि निम्नलिखित नृत्य शैलियों में क्या समानता है, यह आपसे पूछ रहा है। कथक, कथकली, भरतनाट्यम या मधुबनी। तो ये सब में कोई समानता ही नहीं है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, कोई समानता नहीं है, क्योंकि भरतनाट्यम जो है वो तमिलनाडु का है, कथकली केरल का है, कथक जो है वो उत्तर भारत का शास्त्रीय नृत्य है और मधुबनी जो है वो चित्रकला की एक शैली है जो कि बिहार के सीतामढ़ी मिथिला वाले क्षेत्र में और नेपाल के कुछ हिस्सों में प्रचलित है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है क्वेश्चन नंबर 94। क्वेश्चन नंबर 94 कह रहा है कि साहा परमाणु भौतिकी संस्थान जो है वो कहाँ स्थित है? तो तमिलनाडु, दिल्ली, महाराष्ट्र या पश्चिम बंगाल। तो यह जो है वो पश्चिम बंगाल में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर, पश्चिम बंगाल। इसकी स्थापना जो है वो 1949 में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि रासायनिक हथियारों को निषेध करने वाले संगठन का मुख्यालय कहाँ में स्थित है? नीदरलैंड, स्विट्जरलैंड, स्वीडन या डेनमार्क? सही आंसर इसका होगा वो होगा नीदरलैंड। यह नीदरलैंड में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि जिनेवा सेकंड सम्मेलन के भविष्य पर परामर्श हेतु संयुक्त राष्ट्र द्वारा आयोजित एक अंतर्राष्ट्रीय शांति सम्मेलन था। ईरान, पाकिस्तान, इराक या सीरिया? तो यह था सीरिया के भविष्य पर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर, सीरिया। आगे है कि उस ग्राफ को क्या नाम दिया जाए जो दो वस्तुओं के उन सभी संयोजनों को दर्शाता है जिसे एक उपभोक्ता किसी बाजार मूल्य पर और आर्थिक दृष्टि से आय के विशेष आय स्तर के भीतर खर्च कर सकते हैं। मांग वक्र, आइसोकोस्ट रेखा, आपूर्ति वक्र और बजट रेखा। सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर, बजट रेखा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आर्थिक दृष्टि से इंटरमीडिएट गुड्स का क्या अर्थ है?
अन्य वस्तुओं के उत्पादन के लिए पुनर्विक्रय के लिए उद्योगों के बीच बेचा जाने वाला सामान, तो यही है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर एक। तो यह था हमारा आज का वीडियो। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ इस वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिला तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। अभी तक आप इस चैनल पर नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये आज एक नया प्रयास था ताकि आप लोगों का रिवीजन हो पाए। ये आप लोगों का एक नया प्रयास जो है वो कैसा लगा ये भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसका अगर pdf चाहिए तो pdf के लिए वीडियो के दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक से आप जाकर टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं या फिर टेलीग्राम में जाकर सर्च कर सकते हैं अब पढ़ेगा इंडिया, वहाँ जो ग्रुप आएगा उसको ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ इसका pdf और आंसर जो है वो आप लोगों को प्रोवाइड करवा दिया जा चुका है। Thanks for watching.